Class tenth science chapter seven control and coordination, नियंत्रण एवं समन्वय के अंतर्गत अब हम बात करेंगे मानव मस्तिष्क के ऊपर, Human brain. इसके मुख्य भाग कौन-कौन से हैं और इनके प्रमुख कार्य क्या-क्या हैं। मानव मस्तिष्क के बारे में हमें पता है कि मस्तिष्क जो है वो शरीर का मुख्य समन्वय केंद्र है। हमारी बॉडी का बड़ा अमेजिंग ऑर्गन है brain. ये शरीर के सभी फंक्शंस को कंट्रोल करता है, बाहरी दुनिया से सूचनाओं को इंटरप्रेट करता है और क्रिएटिविटी, इमोशन, मेमोरी, सोचना, समझना, शारीरिक क्रियाएं सब brain का ही कमाल है। ये हमारे शरीर का लार्जेस्ट और मोस्ट कॉम्प्लेक्स ऑर्गन है brain. मस्तिष्क या brain तथा मेरुरज्जु, स्पाइनल कार्ड, ये दोनों मिलकर हमारा जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है, उसे बनाते हैं। अब इस मस्तिष्क के कौन-कौन से मुख्य भाग हैं, तो याद रखिएगा कि मस्तिष्क को मुख्य रूप से आ, तीन भागों में बांटा गया है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। तो ये वाला हिस्सा हमारा कहलाता है अग्र मस्तिष्क, ये वाला हिस्सा कहलाता है मध्य मस्तिष्क और ये वाला हिस्सा हमारा कहलाता है पश्च मस्तिष्क। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे अग्र मस्तिष्क की। ये मस्तिष्क का आगे का भाग होता है और ये मेनली जो है घ्राणपिंड और प्रमस्तिष्क और डाइनसेफेलॉन को इस आ, इसके मुख्य भागों में हम बांट सकते हैं। तो यहाँ ये जो घ्राणपिंड है ये गंध और उद्दीपन को ग्रहण करता है और ये प्रमस्तिष्क सेरेब्रम ये कुल मस्तिष्क का सात बटे आठवां भाग बनाता है और ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। और जो डाइनसेफेलॉन है ये प्रमस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क के बीच में स्थित होता है। तो ये आ, हमारे हमारा अग्र मस्तिष्क और अग्र मस्तिष्क के बारे में जो बहुत महत्वपूर्ण बात याद रखिएगा कि अग्र मस्तिष्क जो होता है वो मस्तिष्क का मुख्य रूप से सोचने वाला भाग है। मेन थिंकिंग पार्ट जो है मस्तिष्क का हम कह सकते हैं कि वो है अग्र मस्तिष्क या fore brain. और ये चेतना, बुद्धि और स्मृति का, चेतना, बुद्धि, स्मृति और इच्छा शक्ति का केंद्र है। हम यहाँ पर अग्र मस्तिष्क की जितनी भी बातें करेंगे उसमें ये तीनों घ्राण पिंड, प्रमस्तिष्क और डाइनसेफेलॉन, ये सब की बात इसमें हो जाएगी। मतलब ये अग्र मस्तिष्क क्या-क्या कार्य करता है तो इसमें इन सब के कार्य भी शामिल हो जाएंगे। अब जैसे हम इसमें विभिन्न ग्राही जैसे नाक, हमारे शरीर के जो बाह्य ग्राही हैं जैसे नाक है, कान है, उनसे जो संवेदनाएं सूचना प्राप्त करने के जो एरियाज़ हैं वो इस अग्र मस्तिष्क में होते हैं और वो अलग-अलग एरियाज़ में वो सुनने, सूंघने, गंध, भूख का पता चलने, देखने आदि के लिए उसमें स्पेसिफाइड एरिया होते हैं उसके अंदर ये सब कामों को करने के लिए। और अग्र मस्तिष्क का ये जो भाग है इसमें सूचनाओं का सूचनाओं का अर्थ लगाते हैं और उससे संबंधित जो भी अनुक्रिया है वो करना है। प्रेरक क्षेत्र तक सूचना को भेजना है ना, कि कौन सी आ, आ, कौन से शरीर के कौन से भाग में सूचनाओं को वापस भेजना है, उसका निर्णय लेने का काम भी अग्र मस्तिष्क में होता है। तो अग्र मस्तिष्क के बारे में अगर आपको तीन चार बातें लिखने को आए तो आप बता दीजिएगा कि ये मुख्य सोचने वाला भाग है, ये चेतना, बुद्धि और स्मृति, इच्छा शक्ति का केंद्र है और इसमें जो ये जो घ्राण केंद्र होते हैं हमारे शरीर के, वो उनके लिए इस अग्र मस्तिष्क में खास तरह के एरियाज होते हैं जो सुनने, सूंघने, गंध का, भूख का पता लगाने के लिए स्पेसिफाइड होते हैं। और इस भाग में सूचनाओं के आ, का अर्थ और उनसे संबंधित अनुक्रियाएं और बाद में जो प्रेरक क्षेत्र है उन तक सूचना को भेजने का जो भी निर्णय है वो सब काम इसके अंदर होते हैं। अब जैसे इसके इससे संबंधित एक बात पूछी जा सकती है कि हम अगरबत्ती की गंध का पता कैसे लगाते हैं। तो आपने सामान्य रूप से पढ़ा होगा कि हमसे दूर अगर अगरबत्ती हो तो वो हम तक जो आती है, उसकी जो गंध हमारे तक आती है वो तो विसरण के द्वारा आती है, लेकिन फिर हम अगरबत्ती की गंध का पता हम कैसे लगा पाते हैं, है ना। वो तो विसरण के द्वारा तो हमारे पास आ गई है ना, लेकिन हम उसको उसका पता कैसे लगा पा रहे हैं। तो हम इसको मेनली हम कह सकते हैं कि ऐसा अग्र मस्तिष्क घ्राण, क्योंकि इसका जो घ्राण पिंड वाला हिस्सा है वो ये काम करेगा, तो हम कहेंगे कि मेनली अग्र मस्तिष्क के द्वारा होता है कि इसके द्वारा हम जो है आ, हमारे नाक के द्वारा जो है सूचना को प्राप्त कर लेते हैं और हमारे शरीर में इसको इसका पता लगने के लिए एक स्पेसिफाइड एरिया होता है अग्र मस्तिष्क में और उसके द्वारा हम अगरबत्ती की गंध का पता लगा पाते हैं। आगे बढ़ते हैं। हमारा जो दूसरा पार्ट होगा वो है mid brain, मध्य मस्तिष्क। जो ये यहाँ आप देख रहे हैं कि ये mid brain का हिस्सा है और ये एक्चुअली ये जो सिर है, हमारी ग्रीवा है, धड़ है, इनकी गतियों का नियंत्रण करता है। और जो अर्ध चेतना की अवस्था में जो पेशी क्रियाएं होती है, नेत्र गोलकों, पुतलियों की गति आदि के नियंत्रण का ये काम करता है हमारा ये वाला हिस्सा जिसको हम कह रहे हैं मध्य मस्तिष्क। दृष्टि संवेदनाओं और रंगों की पहचान भी इसके माध्यम से होती है। तो ये मध्य मस्तिष्क का कार्य है और इसके अंदर आप मेनली हम कह सकते हैं कि जो हमारी दृष्टि संवेदना है और रंगों की पहचान है वो इसमें खास तौर पे हम कर पाते हैं। फिर जो पश्च मस्तिष्क है, जो हमारा ये वाला हिस्सा है जिसमें पॉन्स, मेडुला और ये अनुमस्तिष्क के पार्ट आ रहे हैं, तो ये वाला जो हमारा हिस्सा है ये पूरा ये हमारा पश्च पश्च मस्तिष्क है। और पश्च मस्तिष्क में क्या होता है कि ये आ, इसका एक पार्ट है अनुमस्तिष्क, जो बेसिकली जो शरीर का हमारा संतुलन है और जो हमारा पोस्चर है, सीधा टेढ़ा ये वो, या ऐच्छिक क्रियाओं की जो क्वालिटी है जिसको हम कहते हैं ऐच्छिक क्रियाओं की जो परिशुद्धि है, उसके लिए उत्तरदायी है। जैसे आप एक अब संतुलन की बात करें तो एक सीधी रेखा में अगर आप चलना चाह रहे हैं, आप साइकिल चलाते हैं, तो ये जो संतुलन है ये अनुमस्तिष्क के द्वारा ही संभव है। और जो मेडुला होता है, जिसको हम मेडुला ऑब्लांगेटा कहते हैं, ये सभी अनिच्छित क्रियाओं का नियंत्रण करता है, जैसे ब्लड प्रेशर, लार आना, वमन, उल्टी होना, ये पश्चिम मस्तिष्क स्थित मेडुला द्वारा ही नियंत्रित होता है। अब मैं कुछ इससे संबंधित बात कर लेता हूँ कि मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति और संतुलन का अनुरक्षण करता है। तो हमें समझ में आ गया कि ये पश्च मस्तिष्क के एक भाग अनुमस्तिष्क द्वारा होता है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो बैलेंसिंग का वर्क होता है, जैसे एक सीधी रेखा में चलना, साइकिल चलाना, ये सब बैलेंसिंग वर्क है। तो ये हमारा पश्च मस्तिष्क के कौन से भाग, अनुमस्तिष्क के द्वारा होता है। फिर एक और बात पूछी जाती है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं में मस्तिष्क की क्या भूमिका है, क्योंकि प्रायः ये बात कही जाती है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण तो मुख्यतः मेरुरज्जु के द्वारा होता है, परंतु जो आगत सूचनाएं होती है वो पश्च मस्तिष्क तक भी जाती है और वहाँ फिर उनका विश्लेषण होता है। धन्यवाद।